RLC circuit में क्या होता है, एक रजिस्टर होगा, एक इंडक्टर होगा और एक कैपेसिटर होगा, और उसको एसी वोल्टेज आपने लगा दिया यहाँ पे V is equal to V naught sine omega T. अब रजिस्टर की वजह से जो वोल्टेज होता है that is we are. तो वी आर का अगर आप डायग्राम बनाओगे तो वी आर का डायग्राम कुछ ऐसा बनता है, मतलब फेजर डायग्राम की बात कर रहा हूँ, मतलब वी आर आप ऐसे बना दो, वी आर है, ठीक है। ये जो है वी सी है, वोल्टेज ड्यू टू कैपेसिटर। ये वोल्टेज ड्यू टू कैपेसिटर जो वी आर से 90 डिग्री एंगल बनाता है और लीड करता है, इसलिए ऊपर है। और ये जो है वी एल है, ये वोल्टेज ड्यू टू इंडक्टर है, मतलब इंडक्टर की वजह से वोल्टेज है और वो नीचे की तरफ होता है क्योंकि ये लैग करता है वी आर से। तो इसको आप बोल सकते हो phasor diagram in terms of voltage. अगर यही सेम फेजर डायग्राम आप इन टर्म्स ऑफ, अ, रजिस्टर बनाते हो तो ये आ जाएगा, ये वाली जो वैल्यू होगी इसको बोलते हैं आर रजिस्टर, इसको बोल सकते हैं रेजिस्टेंस ड्यू टू कैपेसिटर, लेकिन ये बोलने में अच्छा नहीं लगता, resistance due to capacitor doesn't sound good. And one more thing we should not say it, तो we say it's reactance due to capacitor XC. और इसको जो बोलते हैं, ये वाला जो होता है ये होता है ये एक्सएल, और एक्सएल क्या होता है, ये रिएक्टेंस ड्यू टू इंडक्टर। तो अगर आप इन तीनों को डायग्राम को देखोगे तो इसको बोलते हैं फेजर डायग्राम, और इसमें हमने एक एजम्पशन लिया है XC is greater than XL, इसको ऐसे बोला है, कोई जरूरी नहीं है XC is greater than XL, इसका उल्टा भी हो सकता है, बट हमने यहाँ पे ऐसा लिया है। तो अगर XC is greater than XL तो इस डायग्राम को आप इसको थोड़ा सा ऐसे भी रीअरेंज कर सकते हो। देखो इसको बोल दिया मैंने XC माइनस XL, और ये जो वैल्यू है वो क्या है, आर है। तो इनका रिजल्टेंट आप देखोगे, रिजल्टेंट ऑफ दिस टू, इसको मैंने बोल दिया जी जेड, और ये एंगल क्या है, फाई है। और ये इसको एक्सटेंड भी कर सकते हो आप चाहो तो, यहाँ तक एक्सटेंड कर लिया। अब यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम अगर जी की वैल्यू निकालनी है आपको तो ये हो जाएगा under root XC minus XL का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर। देखो ये वाला एक्सी माइनस एक्सएल है, ये वाला एक्सी माइनस एक्सएल है, तो आप चाहो तो इसको भी बोल सकते हो कि ये वाला जो टर्म है, ये वाला, ये क्या हो जाएगा, एक्सी माइनस एक्सएल ही हो जाएगा, ये एक्सी माइनस एक्सएल। तो जेड की वैल्यू अगर निकालनी है जी, जी तो एक्सी माइनस एक्सएल का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर। अगर आपको ये फाई निकालना है, ये फेज एंगल कॉस फाई, तो कॉस फाई को आप बोल सकते हो cos phi is equal to R by Z, क्योंकि कॉस फंक्शन जो होता है वो बेस अपॉन हाइपोटेनियस होता था। देखो यहाँ पे बेस क्या है, आर है, हाइपोटेनियस क्या है, जे है, तो आर होता है। तो ये दो चीज, दो टर्म मैंने निकाल लिया। पहला तो मैंने जी निकाल लिया, जी क्या है, इंपीडेंस है। इंपीडेंस मतलब इस सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस हमने निकाल लिया। अब इस सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस निकाल लिया और कॉस फाई भी हमने निकाल ली, मतलब इसका फेज डिफरेंस भी निकाल लिया। अब क्या करूंगा, I is equal to इसको V naught by Z sine omega t plus phi. जब भी मुझे करंट निकालना है इस इक्वेशन में मैं क्या रिप्लेस करूंगा, in place of G I will write in place of this G, ये वाला जी की जगह पे मैं वैल्यू और in place of cos phi ये वाली वैल्यू रख दूंगा, तो इससे हमका हमारा करंट निकल जाएगा। We can calculate the current from this one. अब क्या है, करंट की वैल्यू मुझे मैक्सिमम चाहिए, तो जैसे करंट की वैल्यू मुझे मैक्सिमम चाहिए, मतलब ये जो वैल्यू है ना आई, ये मैक्सिमम चाहिए। इसको मैक्सिमम करने के लिए आपको ये साइन का जो फंक्शन है, ये वाला जो साइन का फंक्शन, इसको सबसे पहले तो वन करना पड़ेगा, क्योंकि साइन फंक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको मैक्सिमाइज करना है तो जो ये we not by Z है ना, we by Z है, we not by Z नहीं है, V naught by V by Z है, तो इसमें जो जेड की वैल्यू है मिनिमम होना चाहिए। देखो अपन को करंट चाहिए मैक्सिमम, मतलब इसका डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, मिनिमम। अब जेड की वैल्यू जैसे मिनिमम करते हो, मतलब जेड की वैल्यू ये होती है X C minus X L का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर. ये जो जेड की वैल्यू जैसे ही आप मिनिमम करते हो तो उस केस में आर मैक्सिमम हो जाता है, और उस कंडीशन को क्या बोलते हैं, रेजोनेंस। क्या होता है रेजोनेंस? जैसे आप एल आई को कैलकुलेट कर रहे हो, V by under root X C minus X L का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर, और यही जेड की वैल्यू है। मतलब ये जो डिनोमिनेटर है आपको मिनिमम करना है, जेड की वैल्यू क्या करना है, मिनिमम। तो जैसे जेड की वैल्यू आप मिनिमम करोगे, X C minus X L का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर, इसमें आपको जेड की वैल्यू क्या करनी है, मिनिमम करनी है। तो जैसे आप जेड की वैल्यू मिनिमम करोगे, मतलब X C minus X L की जो वैल्यू है वो हो जाएगी ज़ीरो। इसका मतलब एक्स सी किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स एल के। इसका मतलब वन अपॉन ओमेगा सी जो एक्स सी की वैल्यू होती है और एक्स एल की वैल्यू कितनी होती है, ओमेगा एल। इसका मतलब omega square is equal to one by L C. इसका मतलब omega is equal to one by root L C. अच्छा, ये एक फ्रीक्वेंसी आ गई। ये फ्रीक्वेंसी कब आती है, जब करंट मैक्सिमम होता है, और जब करंट मैक्सिमम हो जाएगा उस कंडीशन को बोलते हैं रेजोनेंस। इसका मतलब इस फ्रीक्वेंसी का नाम है रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। अब, अब रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे हो क्या रहा है, जेड जो है वो आर स्क्वायर के equal, under root R square के इक्वल हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखोगे X C minus X L की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। इसका मतलब Z is equal to R square, इसका मतलब जेड इज इक्वल टू क्या हो गया, आर। इसका मतलब कंप्लीट सर्किट का जो इंपीडेंस हो गया वो रजिस्टर के इक्वल हो गया। It means there is a conclusion. What is conclusion? At time of resonance RLC circuit work like a completely resistive circuit. और ओके, इस इक्वेशन में अगर आप देखोगे इसमें आर की वैल्यू की दी हुई है, आर की वैल्यू कितनी दी हुई है अगर आप इसे देखोगे तो आर इज इक्वल टू कितना दिया हुआ है यहाँ पे, Forty ohm, R is equal to forty ohm and L is equal to point five henry and C is equal to 80 microfarad. First question what they're asking for in this one, this is the first part, uh, determine the source frequency which derive the circuit in the resonance. मतलब ये रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की बात करते हैं। रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकालने का क्या फॉर्मूला अपने पास? रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी निकालने का फॉर्मूला है omega is equal to one upon under root L C. So one upon under root L C, तो एल की वैल्यू कितनी है, रूट एल की वैल्यू है यहाँ पे पॉइंट फाइव और सी की वैल्यू कितनी है एट्टी माइक्रोफैरेड। तो इसका मतलब टेन टू माइनस सिक्स से आप मल्टीप्लाई कर दोगे। इसे कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करने पे वैल्यू आती है फिफ्टी रेडियन पर सेकेंड। इसका मतलब ओमेगा की जो वैल्यू आ गई fifty radian per second. So first वाले पार्ट का आंसर आ गया fifty radian per second. Second, impedance, obtain the impedance of circuit and amplitude of current resonating frequency. मतलब ये बोल रहे हैं कि ये जेड की वैल्यू क्या होगी जब रेजोनेंस होगा। आपको पता है जेड की वैल्यू जो होती है X C minus X L square plus R square होती है, लेकिन रेजोनेंस के टाइम में X C minus X L zero हो जाता है। इसका मतलब जेड की वैल्यू जो है अंडर रूट आर स्क्वायर या फिर आर के इक्वल है। मतलब आर की वैल्यू कितनी है फोर्टी ओम, इसका मतलब जेड की वैल्यू भी कितनी है फोर्टी ओम। तो इसका इम्पीडेंस कितना हो गया फोर्टी ओम।